अगर आपने Burger King के IPO में apply किया था और आपको allotment नहीं मिला तो निराश होने की कोई जरूरत नहीं है आप अगले issue यानि Mrs. Bacter's Food के IPO में apply कर सकते हैं तो चलिए बात करते हैं Mrs. Bacter's Food के IPO के बारे में Mrs. Bacter's Food का IPO 15 December से 17 December तक open रहेगा तो आप उसके बीच में कभी भी apply कर सकते हैं इस issue का size total 540 crore यानि 540 crore रुपे है इस IPO का issue price band 286 रुपीज से 288 रुपीज रहेगा और इसका minimum lot size 50 shares का होगा यानि अगर आप इसे cut off price पर भी invest करते हैं तो आपका maximum investment पर application 14,400 का रहेगा Mrs. Bacter's Food Specialty Limited की शुरुवात 1978 में Mrs. Rajni Bacter द्वारा की गई थी तो चलिए बात करते हैं Mrs. Bacter's Food के business model के बारे में Mrs. Bacter's Food दो segment में काम करता है एक है premium biscuit selling यानि इनके एक brand है क्रैमिका जो की North India में बहुत ही familiar brand है और इनका ऐसा ही एक दूसरा segment है bakery products यह QSR segment यानि की quick service restaurant segment को अपने buns and bakery products supply करता है QSR में इंडिया में Domino's, McDonald's, Burger King, KFC जैसे बड़े बड़े brands है और आपको जानकर खुशी होगी कि यह सारे clients Mrs. Bacter's Food के बहुत renowned clients है company के prospectus के according company इस IPO से जो भी fund raise करेगी वो अपने राजपूरा expansion process और company के दूसरे fulfillment को पूरा करने के लिए use करेगी आप सब जानते हैं कि पिछले काफी सालों से इंडिया में QSR chain industry काफी अच्छे से grow कर रहा है उसका कारण है इंडिया की young population और उनमें बढ़ता हुआ fast food का craze तो अगर ऐसे ही QSR industry इंडिया में grow करता रहा तो इसका सीधा सीधा benefit Mrs. Bacter's Food IPO को आने वाले सालों में भी हो सकता है तो चलिए बात करते हैं कमपनी के strong distribution network की कमपनी के 154 super stockist है कमपनी के 644 distributor supplies है और कमपनी 4,58,000 यानी 4,58,000 retail outlets के साथ अपने products को Indian market में sell करता है यही नहीं कमपनी इंडिया के अलावा 64 और countries यानी 64 other countries को अपने product export करता है वहाँ पर भी कमपनी के product की demand ऐसी ही है जैसे की Indian market में है तो चलिए बात करते हैं कमपनी की profitability के बारे में तो कमपनी के पिछले 6 months यानी 6 महिने के profit की बात की जाए तो वो 38 करोड यानी 38 करोड रुपे है से और अगर पिछले साल से compare किया जाए तो कमपनी का profit 10 करोड से बढ़कर 38 करोड यानी company 3 times grow कर रही है friends अब अगर dividend की बात की जाए तो company का dividend yield record भी काफी अच्छा रहा है पिछले 3 सालों से company 7.5% का dividend देती आई है तो अगर collectively company के financials depending on the dividend and profitability के साथ compare किया जाए तो काफी अच्छे है और साथ ही में उनका product भी एक fast selling product है because आने वाले time में भी हमें ऐसा लगता है कि इंडिया में QSR यानी की quick service restaurants grow करेंगे तो आशा करते हैं कि हमने आपको company के बारे में एक अच्छी information दे दी है जिससे कि आप अपना decision ले सकते है और साथ ही में अगर आपको और अच्छी से इसके बारे में जानना है तो definitely आप इसके red horizon prospectus को go through कर लीजेगा फिर ही अपना decision लीजेगा कि आपको इस company में invest करना चाहिए या नहीं करना चाहिए और Mrs. Baptist Food के IPO के बारे में आपको कैसा लगता है प्लीज comment box में लिखकर जरूर बताईए आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा इस वीडियो को प्लीज लाइक करना और शेर करना मत बूले गया मैं हितेश सोमानी ऐसे ही और अच्छे इंफर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा तब तक के लिए happy investing, keep learning, thank you, bye bye